उत्तर प्रदेश lekhpal bharti एक ऐसी भर्ती है जिसका इंतज़ार प्रदेश के लगभग 18 लाख छात्र कर रहे हैं। अगर आप भी उसी लिस्ट में शामिल हैं तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल परीक्षा किंग में। आज हम बात करने वाले हैं lekhpal bharti 2021 के बारे में। आखिर इस भर्ती के लिए फॉर्म कब से भरे जाएंगे, क्योंकि इस बार पीटी का रिजल्ट तो अभी तक डिक्लेयर नहीं किया गया है। वहीं लेखपाल भर्ती के लिए योग्यता क्या होने वाली है, क्या ट्वेल्थ पास वालों को फॉर्म भरने का मौका मिलेगा या सिर्फ स्नातक वालों को ही फॉर्म भरने का मौका मिलेगा। उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण सवाल, ट्रिपल सी ज़रूरी है या फिर नहीं, क्योंकि बहुत से लोगों के पास अभी तक ट्रिपल सी सर्टिफिकेट नहीं है। तो ऐसे में अगर वो पीटी को पास भी कर लेंगे तो उन्हें लेखपाल भर्ती में फॉर्म डालने का मौका मिल पाएगा या फिर उनको फॉर्म डालने का मौका नहीं मिलेगा। उसके बाद बात करेंगे कि एज में क्या कोई बदलाव होने वाला है, क्योंकि दो साल तो कोरोना में ऐसे ही सब लोगों के बर्बाद हो चुके हैं, तो आयोग और सरकार इस पर कुछ ध्यान देने वाली है या फिर नहीं। पीटी परीक्षा 2021 के होने के बाद जितने भी लोग पीटी को क्वालिफाई करेंगे उन्हें सिर्फ फॉर्म डालने का मौका मिलेगा। तो ऐसे में ये सवाल निकल के आता है, आखिर कितने नंबर वाले छात्रों को फॉर्म डालने का मौका मिलेगा या फिर सिर्फ पासिंग मार्क से ही सभी लोगों को फॉर्म डालने का मौका मिल जाएगा। अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। करें lekhpal bharti 2021 के लिए योग्यता क्या होने वाली है, तो जो पिछली भर्ती थी उसमें ट्वेल्थ पास ही योग्यता थी और इस बार भी ट्वेल्थ पास ही योग्यता होगी, क्योंकि जो लेखपाल की भर्ती है वह बीस हज़ार दो सौ ग्रेड पे की भर्ती है, जो सिर्फ ट्वेल्थ पास वाले लोग भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। वहीं सबसे महत्वपूर्ण सवाल ये निकल के आता है, ट्रिपल सी इस बार ज़रूरी होगी या फिर नहीं। अगर आप लोगों ने ध्यान दिया हो, लेखपाल भर्ती का जो इसी सरकार में विज्ञापन जारी हुआ था एक दो साल पहले, उसमें तो ट्रिपल सी की कोई ज़रूरत नहीं थी, लेकिन अभी तक जो जानकारी प्राप्त हुई है इस बार ट्रिपल सी सर्टिफिकेट शायद ज़रूरी किया जा सकता है लेखपाल भर्ती के लिए। ऐसे में जिनके पास अभी ट्रिपल सी सर्टिफिकेट नहीं है वो एग्ज़ाम दे के जल्दी से जल्दी ट्रिपल सी सर्टिफिकेट हासिल कर लें, क्योंकि अगर आपने पीटी एग्ज़ाम क्वालिफाई भी कर लिया, अगर आपके पास ट्रिपल सी नहीं होगा तो आप लोगों को लेखपाल भर्ती में फॉर्म भरने का ही मौका नहीं मिलेगा, एग्ज़ाम देने की तो बहुत बड़ी बात हो गई। वहीं इस बार ये भी हो सकता है कि ट्रिपल सी में पहले यस या नो कराया जाता था फॉर्म अप्लाई करने के वक्त, लेकिन अब सर्टिफिकेट नंबर भी इस बार भरवाया जा सकता है। इसलिए आप लोग बिल्कुल भी इसमें लापरवाही न बरतें, जल्दी से जल्दी ट्रिपल सी सर्टिफिकेट हासिल कर लें। वहीं अगर एज के बारे में बात करें तो पिछली बार जो एज lekhpal bharti के लिए थी वो अठारह से चालीस वर्ष थी और इस बार भी शायद यही होने वाली है। कोरोना में दो साल तो सब लोगों के बर्बाद हो चुके हैं, लेकिन अठारह से चालीस जो एज ग्रुप है यह बहुत बड़ा नंबर है, इसके अंदर लगभग सभी लोग आ जाते हैं जो लोग तैयारी कर रहे हैं प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। तो हमें नहीं लगता है कि चालीस वर्ष से ज़्यादा किसी को भी फॉर्म भरने का मौका मिलेगा।
जनरल के लिए ये बात कर रहे हैं, वहीं एस सी एस टी में जो छूट मिलती थी ओबीसी के लिए वो बराबर मिलेंगी। लेकिन इस बार सबसे महत्वपूर्ण ये भी होगा कि शायद ई डब्ल्यू एस वालों को भी एज में कोई छूट देखने को मिल जाए, क्योंकि राजस्थान में जितनी भर्तियां अब हो रही हैं उनमें ई डब्ल्यू एस वालों को भी फॉर्म भरते वक्त एज में छूट मिल रही है। lekhpal bharti 2021 के लिए फॉर्म कब से भरे जाएंगे? तो अभी तक तो पीटी की रिजल्ट डेट सामने नहीं आई है। जैसे ही पीटी का रिजल्ट सामने आ जाएगा उससे छः या सात दिन के अंदर ही lekhpal bharti का भी विज्ञापन देखने को मिल जाएगा। अभी तक देखा जाए तो आयोग अपने कैलेंडर के हिसाब से चल रहा है, तो जो lekhpal bharti के लिए संभावित तिथि थी वो नवंबर 2021 है, तो अभी नवंबर को आने में तो पाँच दिन पूरे पूरे बाकी हैं। तो अगर तीन चार दिन में आयोग की तरफ से पीटी का रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा तो छः या सात तारीख से ही lekhpal bharti का विज्ञापन भी हम लोगों को देखने को मिल जाएगा। वहीं अभी तक lekhpal bharti के लिए सिलेबस भी आयोग की तरफ से नहीं जारी किया गया है। जब भी विज्ञापन जारी होगा उसके साथ ही सिलेबस भी जारी कर दिया जाएगा। अगर वहीं एक्सपेक्टेड फॉर्म अप्लाई डेट को देखें तो 15 नवंबर तक शायद फॉर्म भरने का मौका हम लोगों को मिल सकता है। जो लोग अभी lekhpal bharti के लिए पढ़ाई नहीं कर रहे हैं वो सिर्फ पीटी के रिजल्ट के इंतज़ार में बैठे हैं, तो उनसे हम यही कहना चाहते हैं कि अपनी पढ़ाई पर पूरा पूरा फोकस करें, क्योंकि जैसे ही lekhpal bharti का विज्ञापन जारी होगा उससे एक से डेढ़ महीने के अंदर ही एग्ज़ाम को कंडक्ट करा लिया जाएगा, क्योंकि आगे से आचार संहिता और चुनाव प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी। ऐसे में जितने भी भर्ती प्रक्रियाएं हैं उनको स्थगित किया जा सकता है। अब अगर बात करें इस बार आखिर किन लोगों को फॉर्म भरने का मौका मिलेगा, क्या कट ऑफ डिक्लेयर की जाएगी फॉर्म भरने के वक्त या फिर सिर्फ पासिंग मार्क ही डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो अगर पीटी की बात करें तो जब आयोग ने पीटी को लेकर नोटिस जारी किया था तो उसमें इसको सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का एग्ज़ाम बताया था। जितने भी क्वालिफाइंग नेचर के एग्ज़ाम होते हैं उनमें सिर्फ पासिंग मार्क ही डिसाइड किया जाता है, ना कि कोई कट ऑफ डिसाइड की जाती है। ये जितने भी पेड कोर्स बेचने वाले चैनल होते हैं उन्होंने इतना ज़्यादा हम लोगों को डरा दिया कि इतनी ज़्यादा कट ऑफ जाएगी, अस्सी नंबर के ऊपर कट ऑफ जाएगी, जिससे उनके कोर्स जल्दी से जल्दी बिकें और वो अपना प्रॉफिट कमा सके। पीटी भी क्वालिफाइंग नेचर का ही एग्ज़ाम है, तो 80 परसेंट प्रोबेबिलिटी यही है कि इसका भी पासिंग मार्क ही डिसाइड की जाएगी, ना कि कोई भी कट ऑफ इसके लिए डिक्लेयर की जाएगी। तो जिनके भी जनरल में 50 से ऊपर नंबर आ रहे हैं वो अपनी लगातार तैयारी जारी रखें। इन सब बातों में ना पड़े कट ऑफ 80 प्लस जाएगी, 75 प्लस जाएगी जनरल के लिए। सबको लगभग फॉर्म डालने का मौका मिल सकता है, क्योंकि चुनाव का वक्त है, चुनाव में कुछ भी संभव है। अगर आपको ये सब जानकारियाँ अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।